नवश्का दोस्तों मैं हूँ मनुश कुमार उपता आप देखने में चनल को और उस पर आज आप सिखाने जा रहे हैं कि जिसके घर में ऐसी टॉटी हो या पर सीधा नल लगा हो स्टील का तो उसमें फेस लगता है अगर आपका फेस खराब है तो आपका यहां से पानी टपक करता रहेगा और कितना भी बंद कर लो वो बंद नहीं होता है अगर आप चाहें तो एक खुद से चेंज कर सकते हैं अगर यह एटम ऑलाइन मिलता है तो आपको डिस्क्शन लिंक देताँ अधर आप प्लंबर की शॉप पर जानी की जो हाड़वेश्य शॉप होती है वहां आपको मिल जाएगा एक नंबर फेस लगता है ऐसी मशीनों में और मैं कोई प्लंबर नहीं हूँ मैं तो सिर्फ अपने घर काम यह थोड़ा सा खुद कर लेता हूं इसलिए मैं सो जब वीडियो बनाता हूं आपके काम आएगी आप भी से बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं और पैसे बचा सकते हैं और अंहीं से लगता है इसके लिए आपको एक धागा चाहिए। ठीक है है? और एक tester, एक plus और इसकी help से आप इसको लगा सकते हैं, बदल सकते हैं, अकरना कैसे है, इसे message आप खोल लिए तो इसे ज़ा सब पुछ करके निकाल सकते हैं बाहर, इस page है, इस page को लिकालते हैं, अब इसको लिकालने के लिए हलका सब ठोकेंगे, अब इसे लिकला पड़ा है, ठीक है, अब वास्टेशन गंदा तो बहुत हो रहा है, लेकिन क्या करें, अभी आपको दिखाना है, और इसे खोल लेते हैं, इसका नीचे से नल बंद कर दो, इससे पानी हा कितना बड़े, तो इससे आप 40 रुपए में अपना फेस चेंज कर सकते हैं, घर पारी, मैंने भी एक बाप लंबर को करते हूँ देखा, और सीख लिया, तब से मैं खुदी घर के नल के फेस, चेंज कर देता हूँ, कुछ ऐसी हालत हो चुकिये इसकी, तो अब इसको चेंज करने के लिए मैं लेके आया था, हाटबेर शॉप से, तो एक नमबर फेस है, पहले साफ कर ले न, धागा कोई लगा तो नहीं रगया, थोड़ी सी वीडियो लंबी हो सकती है, लेकिन हाँ, इसे देख कर आप अपने घर के फेस चेंज कर लेंगे, जैसे लॉकडाउन है, नहीं मिला प्लंबर, और पानी टपक रहा है, और कहते हैं पानी टपक ना सही नहीं होता, पैसा रुखता नहीं आता हूँ मैं, ज्यादा ज्यादा खर्च रहता है, इसी लिए, हमने सोचा कि खुदीचे निकल लें, और मैं करता ही रहता हूँ, आटो फोकस, तो इसे लगाते हैं, हिसाब से लगाना होता है, कम रहेगा तो पर पानी लिकेज रहने की गुंजाइस रहेगी, हिसाब से लगा लो, इतना सा, यह लिक पारा, तो देख सकते हैं, जो कस्पी जाए, और लिकेज भी नगा रहे, ठीक है, तोड़ लिया, असाइस तूड़ जाता है, तो आपने देख ही होगा है, कैसे करना है, अब इसको कसना होता है, बाकी तो सब सब सेट है, मेक शूर यह सीधा कसे, ठीक है, फिटिंग सही होगी, तो कोई प्राब्लम नहीं होगी, ठीक है, थोड़ा से घुमाया हाथ से, अब इसको कसे, तो फिलाल तो यह 40 का आया था, ओनलाइन रितनी कितने का मिलेगा, वन नथ हाड़ वेर शॉप से खरी सकते हैं, आप, कस गया एक तरह से टिंग से, एक और चेक कर लेते हैं, गंजा, इस है कि नहीं है, बस, ज्यादा भी नहीं कि परसना चाहिए, वहना चूड़ी तूटने का डर रहता है, तो अब क्या करना है, अब इसके उपर ये कैप, कैप सेटल कर लेना, कि जहां पर इसी चूड़ी है, उसके साब से, हो गया, पेच लगाया, और टेस्टर ये पेच कस हो, उससे कस लो, कस गया, ये कैप जो होती है, इसके उपर से ठोक दो, लगा के, रेडी हो गया, अब आपकी वीडियो 6 मिनट की बनी है, अब 6 मिनट में आप पांगी, देख सकते है're flow, और इसे बंद कर देंगे, बंद हो गया, ये बहुत समस्या कर रहा था, पानी टपगने के मैंग, ये पैसे ही पैसे ना रहें, उपर से पानी और टपग रहा है, कहते हैं, पानी टबगने जदन कम होता है तो सच्चा ही है आप में से कितने लोग मानते हैं कमेंट करें ज़रूर बताएं इस शीज को या अंद्रविश्वास है ऐसा नहीं कहते हैं अंद्रविश्वास से तो ऐसे आप सीख गए मिलते नेक्स वीडियो में यह सिर्फ मैंने एक जानकारी के तौर बनाई अब मैं प्लंबर नहीं हो आप पूशन पूशे है लेकिन हाथ होड़ी बत हैल्प कर पाऊंगा तो इस तरीकी कंडिशन के रिखला है लेकिन यह फिलाल काम आ सकता है और कैसे आ सकता है यह बता देता हो थोड़ी वह जान है इसम्रेशन की जोड़ी होती है इसे जैसे कस लेति हैं फोड़ी और कस दोगे तो कुछ देन कुछ हःफ्ते छल जाएगा और पानी रुख जाएगा customers लेकिन एक टाइम पाकि यह इतना काम छोड़ देता है यह थो मिलते हैं एक्स चैनल पर आएगी वीडियो तो सब्सक्राब करना